ये Class 9th maths के चैप्टर 2 POLYNOMIALS के Exercise 2.5 का सिक्स्थ क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। ठीक है, देखिए इसमें चार पार्ट है और इसमें आपको क्यूब दिख जाएगा। ठीक है, बाइनोमियल है उसका क्यूब है। ठीक, इसको हमें एक्सपेंड करना है। ठीक है, क्या लिखा है, write the following cubes in expanded form. तो इन सब का हमें क्या करना है, एक्सपेंशन करना है। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन सबसे पहले लेके चलते हैं टू एक्स प्लस वन का क्यूब। ठीक है, तो क्यूब वाला फार्मूला क्या होता है, ए प्लस बी क्यूब। ठीक है, क्या होता है इसका expansion, a cube plus b cube plus three a b a plus b. ठीक है, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, a cube plus b cube plus, इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये हो जाएगा three a square b plus three a b square. ठीक है, इसका इसमें इसमें मल्टीप्लाई कर लिए तो ये आ गया है। ठीक, तो ये दो फॉर्म होते हैं इसके, इसमें लगाना है हमें। ठीक है, अब ध्यान ध्यान से देखिए यहाँ पे हमारे पास ए की जगह क्या है, ए की जगह है टू एक्स और ये बी की जगह क्या है हमारे पास, बी की जगह है वन। ठीक है, तो ये ए और बी की जो वैल्यू है ये हमारे पास, इसी को यहाँ पे हमें पुट कर देना है। ठीक है, तो इसे पुट करेंगे इसका एक्सपेंडेड फॉर्म हमें मिल जाएगा। तो करते हैं, सबसे पहला क्या है, ए क्यूब है। ठीक है, तो ए की जगह हमें क्या रखना है, टू एक्स, टू एक्स का क्यूब। ठीक है, देखिए इसको ऐसे नहीं करना है टू एक्स का क्यूब, यहाँ ए क्यूब है तो ये नहीं कर देना कि टू एक्स का क्यूब लिख दीजिए। ठीक है, ये देखिए ए पे पूरा क्यूब है ना, तो यहाँ पूरे टू एक्स के ऊपर क्यूब जाएगा। तो पूरे टू एक्स के ऊपर क्यूब जाने से क्या होगा, यहाँ टू का भी क्यूब होगा। आगे जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ टू का भी क्यूब होगा, टू का क्यूब क्या होता है, एट, तो ये पूरा क्या हो जाएगा, एट एक्स क्यूब। ठीक है, ये पूरा आएगा आगे सॉल्व करने पर। तो यहाँ पूरा ए का क्यूब है तो यहाँ पूरे टू एक्स का हम क्यूब लगाएंगे, प्लस बी क्यूब है, बी की जगह हमें क्या लेना है, वन, वन का क्यूब हो गया, प्लस थ्री ए स्क्वायर। अब देखिए ए की जगह क्या है, टू एक्स है, तो टू एक्स लिख लिया और ये स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिया, और बी हमारे पास क्या है, वन है। ठीक है, plus three a b square, a की जगह हमारे पास क्या है, टू एक्स है, और b की जगह क्या है, वन है, तो वन लिखा और ये स्क्वायर भी है, ठीक है। देखिए यहाँ और यहाँ स्क्वायर नहीं बोलना है, ठीक। अब आगे चलते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको यहीं बता दूं कि देखिए बुक में जो आपको आइडेंटिटी दी हुई है वो ए बी में नहीं है, वो x प्लस वाई क्यूब ऐसे करके दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पे ए और बी इसलिए लिया है क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चन में आपको यहाँ पे x दिखाई दे रहा है और यहाँ भी x है, तो जब इसका ये एक्सपेंडेड फॉर्म लिखेंगे तो इसमें भी कई जगह x आएगा। तो जब आप कंपेयर करने जाएंगे तो ये x की जगह आपको टू एक्स रखना होगा, ठीक है। तो यहाँ गड़बड़ ये हो सकता है कि आप टू एक्स की जगह हो सकता है x ही लेके आगे चल दें। जैसे यहाँ पे देखिए थ्री ए बी स्क्वायर है ना, तो अगर आप ये लेके चलते तो यहाँ थ्री ए बी की स्क्वायर की जगह क्या आता, थ्री एक्स वाई स्क्वायर, ठीक। तो अगर आप यहाँ पे जब वैल्यू रखते तो हो सकता है कि आप इस x की जगह टू एक्स ना रखें, इस x की जगह टू एक्स ना रखें, y की जगह भले आप वन रखते, ठीक है। कंफ्यूजन हो, कंफ्यूज हो जाए यहाँ पे, ठीक। इस x को आप ऐसे लिख दें थ्री एक्स और वन स्क्वायर, ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ भी x है और यहाँ भी x है, ठीक है। तो इस कंफ्यूजन से बचने के लिए हम क्या करते हैं कि जब आपको यहाँ पे x दिख रहा है या y दिख रहा है या दोनों दिख रहे हैं तो आप इसको a प्लस बी के फॉर्म में लेके चलिए, ठीक है। और जब यहाँ आप मेंशन करेंगे कि हमने ये आइडेंटिटी यूज की है तो भी आप ये यूज कीजिएगा, ठीक। दूसरी चीज़, अब देखिए जैसे ये क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको ए बी दिख रहा है ना, तो यहाँ पे आप ये, ये वाली आइडेंटिटी लिख के आप बड़े आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा टारगेट क्या होना चाहिए कि कंफ्यूजन ना हो, कम से कम हो, ठीक है, क्योंकि कंफ्यूजन की वजह से ही सिली मिस्टेक होते हैं और आपके नंबर कट जाते हैं, ठीक। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए मैंने यहाँ पे ए और बी का यूज किया है, ठीक। अब इसको हम क्या करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए टू एक्स का क्यूब है ना, होल क्यूब है, तो यहाँ टू का भी क्यूब होगा और एक्स का भी क्यूब होगा। टू का क्यूब क्या देगा हमें, एट देगा, और ये एक्स का क्यूब, वन का क्यूब वन ही होगा, प्लस थ्री इंटू, अब देखिए पूरे टू एक्स के ऊपर स्क्वायर लगा है ना, तो ये टू का स्क्वायर हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई एक्स का स्क्वायर, और वन का मल्टीप्लाई किसी भी नंबर में कर दीजिए वन ही आता है, तो यहाँ वन की कोई ज़रूरत नहीं है। प्लस थ्री इंटू टू क्या हो जाएगा सिक्स, और ये एक्स, फिर वन का मल्टीप्लाई है वन स्क्वायर वन ही होगा, फिर इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, तो three into two six x ये लिख लिया। अब क्या हो जाएगा प्लस वन प्लस, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, टू का स्क्वायर फोर, फोर इंटू थ्री क्या हो जाएगा twelve x square plus six x. अब इसको देखिए पावर के घटते क्रम में हम क्या करेंगे, इसको रीअरेंज कर लेते हैं। तो ये एट एक्स क्यूब हो गया, फिर स्क्वायर वाला टर्म लिखते हैं ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, फिर ये प्लस सिक्स एक्स लिखते हैं, फिर प्लस वन, ठीक है। ये हमारे पास आ गया इसका एक्सपेंडेड फॉर्म।
तो अब ये भी लिख के काम चला सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा सही तरीका है, ठीक है। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, two a minus three b का क्यूब। इस बार हम फार्मूला क्या लगाएंगे, एक्स माइनस वाई। क्यों? क्योंकि यहाँ पे माइनस है, ठीक है। एक्स माइनस वाई का क्यूब क्या होता है, x cube minus y cube minus three x y bracket में एक्स माइनस वाई। इसको भी अगर आप तोड़ के लिखें तो क्या हो जाएगा, x cube minus y cube minus three x square y, three x square y, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा थ्री एक्स और ये वाई से वाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये आएगा। तो इसका यूज करते हैं। हमारे पास यहाँ पे x की जगह क्या है, टू ए है, और y की जगह क्या है हमारे पास, थ्री बी है, ठीक है। देखिए माइनस थ्री बी नहीं है क्योंकि यहाँ माइनस लगा हुआ है, हमें केवल ये y देखना है, ठीक है। यानी माइनस के बाद क्या है, अरे माइनस के बाद क्या है, थ्री बी है, यहाँ पे y है, तो y क्या हो जाएगा, थ्री बी हो जाएगा, ठीक है। माइनस थ्री बी लेके नहीं चलना है। अब क्या करते हैं, यहाँ पे ये x और y जो हमें निकल के आए ये सब रख देते हैं। X cube है तो ये टू ए का क्यूब हो जाएगा, फिर माइनस वाई क्यूब है, y की जगह हमने क्या ले रखा है, थ्री बी, तो थ्री बी का पूरा क्यूब हो जाएगा, minus three x square y, तो x की जगह क्या है, टू ए है, तो टू ए का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ देखिए स्क्वायर लगाना मत भूलिएगा, मल्टीप्लाइड बाई वाई, वाई कितना है, थ्री बी, थ्री बी लिख लिया, प्लस आगे क्या है, थ्री एक्स की जगह क्या रखना है, टू ए, और ये y की जगह क्या रखना है, थ्री बी, ठीक है। और यहाँ पे स्क्वायर भी है तो ये स्क्वायर लगा लिया। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये टू का क्यूब हो जाएगा एट ए क्यूब, ठीक है, ए का भी क्यूब होगा, माइनस थ्री का क्यूब कितना होता है, ट्वेंटी सेवन, और ये बी का क्यूब हो जाएगा, माइनस, अब देखिए थ्री है मल्टीप्लाइड बाई टू का स्क्वायर कितना होगा, फोर, ये हो गया ए, और यहाँ क्या बच्चा थ्री बी, सॉरी यहाँ पे ए स्क्वायर होगा, ठीक है, ए का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर फोर, ए का square a square into three b, plus क्या है हमारे पास थ्री इंटू टू ए से लिखते हैं, अभी एक साथ सॉल्व कर लेंगे। थ्री बी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, नाइन बी स्क्वायर, ये हो गया eight a cube minus twenty seven b cube. अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री इंटू फोर क्या हो जाएगा ट्वेल्व, और ट्वेल्व इंटू थ्री क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया थर्टी सिक्स ए स्क्वायर, और ये क्या बचा बी।
प्लस अब इसमें आइए three into two, three into two क्या हो जाएगा सिक्स, और सिक्स का जब नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा फिफ्टी फोर, ठीक है। और बचा क्या हमारे पास, यहाँ से ए बच गया और ये बी स्क्वायर, तो ये आ गया हमारे पास एक्सपेंडेड फॉर्म इसका, ठीक। अब थर्ड वाले पे चलते हैं। थर्ड देखिए क्या है, थ्री बाई टू एक्स है प्लस वन और ये क्यूब लगा हुआ है। तो इस बार यहाँ पे x है तो हम आइडेंटिटी ऐसे लिखते हैं a प्लस बी क्यूब, ठीक है। यहाँ पे प्लस है ना तो प्लस वाले आइडेंटिटी लेते हैं, तो हो जाएगा a cube plus b cube plus three a b a plus b. इसको मैं ऐसे लिखता हूँ three a square b plus three a b square, ठीक है। आप इससे भी इसको खोल सकते हैं, लेकिन खोलने के बाद आपको फिर ये अंदर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, सेम ही चीज़ है। अब यहाँ पे इस बार ए की जगह क्या है हमारे पास, ए की जगह क्या है थ्री बाई टू एक्स, और बी की जगह क्या है हमारे पास इस बार वन है, ठीक है। पिछली बार भी वन ही था, यहाँ भी वन ही है और यहाँ भी, ठीक। अब ये पूरी जो ए और बी की वैल्यू आई है वो हम यहाँ पे रख लेते हैं। तो देखिए ए क्यूब है, ए हमारे पास कितना है थ्री बाई टू एक्स, ये पूरा ए है, ठीक। तो थ्री बाई टू एक्स लिखा और इस पूरे का क्यूब करना है हमें, तो ये क्यूब लगा दिया है यहाँ पे, प्लस बी क्यूब है, बी की जगह कितना है वन, तो वन का क्यूब हो गया, plus three a square b, three a की जगह हमें क्या रखना है पूरा थ्री बाई टू एक्स, इसका पूरे का क्या है स्क्वायर है, फिर बी, बी कितना है वन है, प्लस फिर three a b square, three into a की जगह क्या है पूरा ये है, लिख लेते हैं थ्री बाई टू एक्स लिख लिया, मल्टीप्लाइड बाई क्या है बी स्क्वायर, बी की जगह कितना है वन, यानी वन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे थ्री बाई टू है और ये एक्स और बाहर क्यूब लगा हुआ है, तो यहाँ सबका क्यूब हो जाएगा, थ्री का क्यूब कितना होगा ट्वेंटी सेवन, नीचे टू का क्यूब क्या होगा एट, और ये एक्स का क्यूब प्लस वन का क्यूब क्या होता है वन ही होता है, प्लस यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसको स्क्वायर कर लेते हैं, थ्री इंटू थ्री का स्क्वायर कितना होगा नाइन, टू का स्क्वायर कितना होगा फोर, बचा क्या एक्स, एक्स का स्क्वायर, क्योंकि स्क्वायर इस पे भी लगेगा ना, इंटू वन होगा तो कुछ अंतर होगा नहीं, यही बचेगा, प्लस थ्री इंटू, अब इसका मल्टीप्लाई इसमें कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे वन है, वन का स्क्वायर वन होता है, इसमें मल्टीप्लाई होगा तो कुछ नहीं देगा, मेन हमको ये सॉल्व करना है। तो थ्री इंटू थ्री क्या हो जाएगा नाइन, नीचे क्या आएगा टू, और ये क्या बचा एक्स।
अब केवल यही सॉल्व करना बचा है। क्या हो गया, twenty seven by eight x cube plus one plus nine into three क्या हो जाएगा, twenty seven by four x square plus nine by two x. अब इसको डिग्री के हिसाब से हम क्या करेंगे, पावर के हिसाब से अरेंज कर लेते हैं। सबसे पहले क्यूब वाला पहले रहेगा, फिर स्क्वायर वाला उठा के लाते हैं, क्या हो जाएगा twenty seven by four x square, फिर ये पावर वन nine by two x, फिर ये प्लस वन। ठीक है, ये हो गया एक्सपेंडेड फॉर्म। लास्ट वाले पे चलते हैं हम। फोर्थ देखिए क्या है हमारे पास, x minus two by three y का होल क्यूब। ठीक है, इस बार हमें क्या लगाना है, a माइनस बी, यानी a माइनस बी का होल क्यूब। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, a cube minus b cube minus three a b bracket में a माइनस बी। इसको थोड़ा खोल लेते हैं, a cube minus b cube, इसका मल्टीप्लाई हो जाएगा तो यहाँ क्या आएगा, three a square b minus minus plus हो जाएगा थ्री ए, और ये बी का भी मल्टीप्लाई होगा बी स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, ये आ गया फाइनल एक्सपेंडेड फॉर्म। इस बार हमारे पास क्या है, ए की जगह है हमारे पास x, बी की जगह क्या है टू बाई थ्री वाई। ठीक है, टू बाई थ्री वाई है, ठीक, माइनस टू बाई थ्री नहीं है। ठीक है, ये यहाँ पे माइनस लगा हुआ नहीं, यहाँ भी माइनस है, तो हमें केवल ये देखना है। जैसे यहाँ पे हम बी देख रहे हैं वैसे यहाँ पे हमें केवल ये देखना है। तो सारी वैल्यूज रख देते हैं। अब ए की जगह एक्स रखना है तो यहाँ पे ए क्यूब है तो क्या हो जाएगा, एक्स का क्यूब माइनस बी का क्यूब। देखिए बी हमारे पास क्या है, टू बाई थ्री वाई, ये पूरा हमारे पास बी है। ठीक है, ये पूरा बी है, तो इसका क्यूब करेंगे तो इस पूरे का क्यूब यहाँ लगा देते हैं minus three a square, a की जगह क्या है, एक्स है, तो थ्री इंटू एक्स स्क्वायर कर लिया, मल्टीप्लाइड बाई बी, बी कितना है हमारा, ये पूरा है, यानी टू बाई थ्री वाई। ठीक है, ब्रैकेट में रखते हैं इसको, प्लस थ्री ए, ए कितना है हमारा, एक्स ही है, मल्टीप्लाइड बाई बी का स्क्वायर, बी कितना है टू बाई थ्री वाई। अब यहाँ पे स्क्वायर लगाना नहीं भूलना, ये स्क्वायर लगा लेते हैं। इसको सिंप्लीफाई करते हैं अब। एक्स क्यूब कितना हो जाएगा, तो एक्स क्यूब ही रहेगा, माइनस, अब देखिए यहाँ पे सबका क्यूब होगा क्योंकि पूरे के ऊपर क्यूब लगा है। दो का क्यूब कितना होगा एट, तीन का क्यूब कितना होगा ट्वेंटी सेवन, और वाई का क्यूब वाई क्यूब हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर हो गया ये, और ये कितना होगा टू बाई थ्री वाई। ठीक है, देखिए ये कट जाएगा तो ये एक्स इस टू एक्स स्क्वायर वाई आएगा। ठीक है, उसको नेक्स्ट स्टेप में लिख लेंगे। प्लस देखिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ भी थ्री से थ्री कट जाएगा, लेकिन अभी ये स्क्वायर है। ठीक है, तो इसको छोड़ते हैं।
सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये क्या होगा, टू का स्क्वायर फोर और थ्री का स्क्वायर नाइन और ये वाई स्क्वायर, ठीक है। अब काट लेते हैं, ये थ्री टाइम्स जाएगा। अब ये क्या हो गया, x cube minus eight y twenty seven y cube. अब देखिए यहाँ पे क्या बचा, two x square y minus है यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर वाई बचा है, प्लस देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये एक्स वाई स्क्वायर बचा है, साथ में क्या है फोर बाई थ्री है, तो four by three x y square, ठीक है, four by three x y square, four by three x y square और यहाँ पे प्लस है, ठीक। तो ये भी हो गया फोर्थ आपका। तो इस तरीके से आपका सिक्स्थ क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया।
तो फ्रेंड, मैं आशा करता हूँ कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। अगर कहीं कोई डाउट रह गया हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, मैं जल्दी से जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और एक रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारे चैनल से नए लेक्चर के रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.